Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, automobile में यूज़ होने वाले clutch के ऊपर में ये नौवा वीडियो है। शुरू के आठ वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब फ्रेंड्स, अक्सर लोग ये कहते हैं कि उनके बाइक का जो clutch plate है, ये clutch plate जल्दी ख़राब हो जाता है, जल्दी जल जाता है। तो Motorcycle चलाते वक्त वो कौन-कौन सी गलतियां हैं जिसके करने के वजह से clutch plate जल्दी ख़राब हो जाता है, ये मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड, जो सबसे बड़ी गलती है जो कि लोग अक्सर करते हैं वो ये करते हैं कि जब वो अपने Motorcycle को चार या पाँच Gear पे चला रहे हो, ठीक है, स्पीड भी ज़्यादा हो, अब उस वक्त स्पीड ब्रेकर के वजह से या फिर ट्रैफिक वगैरह के वजह से या फिर किसी और वजह से भी उनको जब अपना Motorcycle का स्पीड को कम करना होता है तो वो स्पीड तो brake को लगा के कम कर लेते हैं, लेकिन Gear को कम नहीं करते, Gear को चार पाँच Gear पे ही रहने देते हैं। अब उसी टाइम पे क्या करते हैं, वो फिर से उन्हें स्पीड लेना हो तो एक्सेलेरेटर लेते हैं, थ्रॉटल देते हैं। अब इस दौरान क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको ये समझाता हूँ। देखिए, आप देख रहे हो Engine का क्रैंक शाफ्ट, तो जब आप स्पीड कम करते हो तो क्रैंक शाफ्ट का जो रोटेशनल स्पीड है वो कम हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ आप देख सकते हो ये हमारे पास Gearbox का शाफ्ट है। अब चार या पाँच Gear लगा हुआ है तो उसका अलग Gear रेशियो, इसका अलग रोटेशनल स्पीड है। और इसी दौरान क्या होता है कि आप जो देख रहे हो हमारे पास, मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो हमारे पास है ये है Multi-Plate Clutch और इसके अंदर में होता है clutch plate और Pressure plate. चलिए मैं आपको वो clutch plate और Pressure plate दिखाता हूं, ठीक है। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये है clutch plate और Pressure plate. तो ऐसा करने से क्या होता है कि इन clutch plate और Pressure plate का जो आपस में फ्रिक्शन है वो बढ़ जाता है, इनका आपस में जो घर्षण है वो होने लगता है, जिसके वजह से इनका वेयर एंड टेयर होता है, ये घिसने लगते हैं और इस वजह से ये जो clutch plate है वो जल्दी ख़राब हो जाता है। एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट सिचुएशन मैं आपको ये बताता हूँ। कई बार आपने गौर किया हो कि बहुत से ऐसे बाइक होते हैं जब आप उनकी स्पीड को कम करो तो बाइक बंद हो जाता है, या बहुत बार ऐसा होता है कि जब आप ट्रैफिक वगैरह में बाइक को खड़ी करो, Engine स्टार्ट हो, तो अगर आप उस टाइम पे भी देखोगे कि आप बाइक बंद हो जाता है। अब इस टाइम पे बहुत से लोग क्या करते हैं कि जो clutch का लीवर है उसे दबा के रखते हैं और एक्सेलेरेटर लेते रहते हैं, थ्रॉटल देते रहते हैं, रेस देते रहते हैं, ताकि उनकी बाइक का Engine बंद नहीं हो। और ऐसा करना बिल्कुल गलत है। ऐसा करने से भी जो clutch plate है वो जल्दी ख़राब हो जाता है। मैं आपको बताऊं कि जो गाड़ी बंद हो रहा है वो इसलिए हो रहा है क्योंकि उन बाइक्स का जो आइडलिंग स्पीड है वो कम है। तो आपको आइडलिंग आरपीएम सही से सेट करा लेना है और अगर कार्बोरेटर वाली बाइक है तो कार्बोरेटर का सेटिंग भी करा लेना है, लेकिन clutch लीवर दबा के थ्रॉटल नहीं देना है, ये बिल्कुल गलत है। तीसरी गलती जो अक्सर लोग करते हैं वो ये गलती है कि देखिए, बहुत बार क्या होता है कि जब बाइक लोग अपनी बाइक को हाई स्पीड में चला रहे हो, सत्तर अस्सी नब्बे का स्पीड में चला रहे हो, ठीक है, अब उनको जब बाइक को स्लो करना हो या बाइक में brake लगाना हो तो लोग क्या कहते हैं कि पहले clutch को दबा देते हैं, clutch का लीवर, फिर brake लगाते हैं।
ऐसा करना बिल्कुल गलत है। जब आप हाई स्पीड में चला रहे हो उस टाइम पे पहले आप brake को अप्लाई करो, ठीक है। जब गाड़ी हल्का स्लो हो उस टाइम, उसके बाद आप clutch लीवर को दबाओ, ये ज़्यादा बेहतर होता है clutch जो प्लेट है उसके लाइफ को ज़्यादा रखने के लिए। हाँ, अगर आप 20 या 30 की स्पीड में गाड़ी को चला रहे हो और आपको brake अप्लाई करना है तो उस टाइम पे पहले आप clutch दबा लो, फिर आप brake को अप्लाई कर दो, ये ज़्यादा बढ़िया होता है। एक और बहुत ही ग-, बड़ी गलती जो कि लोग अक्सर करते हैं वो ये है कि लोग हाफ clutch दबा के लगातार Riding करते हैं, clutch को पूरा छोड़ते नहीं है, clutch को दबा के रखते हैं। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो ऐसा करना बिल्कुल गलत है, उससे clutch का लाइफ बहुत ही कम हो जाता है। जब आप clutch जो है लीवर है उसे जब उसी, उसी वक्त यूज़ करें जब आपको Gear को या तो चेंज करना हो या फिर Engine को चालू रखना हो, हाफ clutch दबा के लगातार Riding नहीं करते रहे। एक और गलती है जो कि अक्सर लोग करते हैं, खासकर जब आप Motorcycle को स्टार्ट करते हो उस टाइम पे लोग गलती करते हैं कि जो clutch लीवर है उसे अचानक से झटका दे के छोड़ देते हैं, जिससे कि bike झटका लेते हुए बंद हो जाती है, bike का Engine. तो मैं आपको बता दूं कि आपको बिल्कुल ऐसा नहीं करना, क्योंकि अगर आपने ऐसे हैबिट बना लिया है और बार बार आप ऐसा करते हो, clutch लीवर को लगातार झटका दे के छोड़ते हो, तो फिर आपके bike का जो clutch plate है वो जल्दी ख़राब हो जाएगा। फ्रेंड्स, एक और आपको हैबिट है जो कि आपको सुधार करना है, वो ये है कि आपको ये जानना जरूरी है आपके bike के सीसी के हिसाब से कि एक Gear जो है फर्स्ट Gear है वो कितने स्पीड पे चलाना है, किस स्पीड पे सेकंड Gear पे चलाना है, किस स्पीड पे थर्ड फोर्थ फिफ्थ Gear पे चलाना है, उसको आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। वैसे इसके ऊपर डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस वीडियो को सीख सकते हो कि सही Gear रेशियो पे सही स्पीड पर चलाने से क्या-क्या बेनिफिट होता है। वैसे फ्रेंड्स, अगर आप ये जानना चाहते हो कि बिना clutch दबाए Gear शिफ्ट करने से क्या-क्या प्रॉब्लम होता है, इसके अलावा जब हम लोग अपने clutch लीवर को अचानक से छोड़ते हैं तो जो bike है वो अचानक से बंद क्यों हो जाता है, इसके अलावा अगर आप ये जानना चाहते हो clutch दबाकर bike चलाने से क्या-क्या नुकसान होता है, तो इन सब के ऊपर मैं डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उन वीडियोस को जरूर देखें। और अगर आज को आपको आज का ये जो clutch के ऊपर वीडियो था ये पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे, और इस वीडियो में बताए हुए जितने मैंने आपको Tips बताए उन सबको आप फॉलो जरूर करें, और वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.